आबे हायात येशु बिन सिराख 27 वाब कुछ नफा के लिए बतेरों ने गुनाह किया और दौलत का तालिब चेश्म पोशी करता है जुड़े हुए पत्थरों के दर्मियान मेख गिर जाती है और खरीदो फरोखत के दर्मियान गुनाह लटक जाता है बदी बदकार के साथ नेस्थ हो जाएगी जो खुदावन के खौफ में काइम रहने की खाहिश नहीं करता वो अपने घर को जल्द ढ़ा देगा छलनी ही लाने के वक्त छान बाकी रह जाता है ऐसे ही फिकर करने में इनसान की तश्वीश है मिट्टी का बरतन भट्टी में आजमाया जाता है और इनसान का उसकी गुफटगू से इम्तिहान किया जाता है जिस तरह दरख्त की खबरगीरी उसके फल से जाहिर होती है उसी तरह इनसान के दिल का खयाल उसके कलाम से जाहिर होता है आदमी के कलाम करने से पेशतर उसकी तारीफ ना कर क्योंकि इसी से आदमियों का इम्तिहान किया जाता है अगर तू सदाखत का पीछा करे तो उसे पालेगा और खिलत की तरह उसे पहनेगा और उसके साथ सुकुनत करेगा तो वो अबद तक तेरी हिफाज़त करेगी और मोहताजी के दिन तू उसे तक्यागा हासिल करेगा परिंदे अपने हम जिन्स की तरफ जाते हैं और सदाखत अपने आमिलों की तरफ वापस आती है जिस तरह शेर अपने शिकार के लिए घात लगाता है इसी तरह गुणाह बदी करने वाले के लिए घात लगाता है खुदातर्स आदमी की बात हमेशा हिक्मत है लेकिन जाहिल चांद की तरह बदलता है जाहिलों के दर्मियान फूरसत का इंतजार कर पर रकलमंदों के दर्मियान हमेशा रह एहमकों की गुफ्तगू मक्रू है और गुनाह की लजज़तों में उनकी हसी है बहुत कसम खाने वाले की बातचीत रॉंग्टे खड़े कर देती है और आदमी उसकी बेयदवी से अपने कान बंद कर लेते हैं मग्रूरों का जगड़ा खून बहाता है और उनकी आपस में गालियों का सुनना गिरा है जो भेद जाहिर करता है वो एतबार खो देता है और हस्बे खाहिश दोस्त ना पाएगा अपने दोस्त को प्यार कर और उसके साथ वफादार रह लेकिन अगर तुने उसका भेद जाहिर किया तो बाद अजा उसकी खाहिश ना कर क्यूंकि जो अपने हमसाई की रिफाकत को तल्फ करता है वो उसके बराबर है जो अपने रफीक को तल्फ करता है और तेरा हमसाई को तर्प करना ऐसा है जैसे कि तू अपने हाथ से परिंदे को छोड़ दे फिर तू उसे फिर ना पकड़ेगा उसके पीछे ना जा क्यूंकि वो दूर चला गया और हिरन की तरह फंदे से भाग गया जखम के लिए लेप है और गालिया देने के बाद सुला है मगर जो भेद को जाहिर करता है उसकी हालत नाउमीदी की है आँख से इशारा करने वाला शरारतें पैदा करता है और कोई उससे परहेज नहीं करता तेरी आँखों के सामने वो अपने मूँ से मीठा है और तेरे कलाम की तारीफ करता है बाद अजां वो अपनी बात बदलेगा और तेरे कलाम से तुझे ठोकर खिलाएगा मैंने बहुत सी बातों से नफरत की लेकिन इसके बराबर किसी से नहीं और खुदावन भी उससे नफरत करेगा जिस तरह हवा में उपर फैंका हुआ पत्थर फैंकने वाले के सर पर आपड़ता है उसी तरह फरेब की जरब फरेब देने वाले को जखमी करती है जो गड़ा खोदता है वो उसी में गिरेगा और जिसने जाल लगाया वो उसी में फंसेगा जो बदी कोई करता है वो उसी पर लौट आएगी और वो ना जानेगा कि वो कहां से उस पर आई मस्खरी और मलामत करना मगरूरों का बखरा है और इंतकाम उनके लिए शेर की मानिंद घात लगाएगा जो रास्टबाजों के गिरने पर खुश होते हैं वो जाल में शिकार किये जाएंगे और गम उनकी मौत से पेशतर उन्हें फना करेगा कीना और गजब दोनों मकरू हैं और खताकार आदमी उन्हें पकड़े रहता है